नमस्कार जहीन बंदे मातरम प्यारे भाई वहिनों आज आपके लिए भुगोल की एक नई स्रिंखला प्रारम कर रहे हैं आज उसका पहला चेप्टर आपके सामने हाजीर हो रहा है भारत का भोगोलिक परिचे में पूरा मांचित्र के साथ साथ और जितना डिस्क्रिप्टि पूर्बक की इस पीडियो आपको देख लीजिए पूरा कितना सिस्टमेटिक आपको मिलेगा बस बीडियो को आपको बिना स्किप किये हुई लास तक देखना है यदि आप पूरा बीडियो देखते थे भारत का भोगोलिक परिचे से समन्दित तो आप गारंटेड करके आ पाद हम क्या क्या देखेंगे माद्यम से की दच्छन तम बिंद उत्तरी बिंदु कहां से सुरुआत होता देखे साइथिस पॉंट्स उत्तरी तम बेदु साइथिस संस चेस तो अभी इसन सब को देखते हैं क्या-क्या इसमें देखे और उसके बाद करक रेखा के बारें कि जाने किस-किस राज्यों से और भारत का टाइम-लाइन कितने-कितने राज्यों से गुजरता है इन सब के बारें देखे टाइम-लाइन आपको दिखरा यह गुजरा हुआ है मानक समय रेखा जिससे कहते हैं और यह पूचेंगे उत्तर से दच्छन की लंबाई और पहला है देखिए भारत क्या है एक विसाल देश है इसकी विसालता के कारण ही इसे महाद्यूप की संगया भारत को क्या है उप महाद्यूप की संगया दी जाती है अकेला ऐसा देश है जिसका नाम हिंद महासागर से जुड़ा हुआ है इसका प्राचीन नाम क्या था तो ब भारत वर्स कहला है अब बात करते हैं देखें बाइदी कार्यों का निवास कहां पर पाना जाता तो उस सिंदु गाटी में था जिसे इराणियों ने हिंदु नदी तता देश को हिंदुस्तान कहा युनानियों ने सिंदु को इंडस तता देश को इंडिया कहा ये चीज़े तो सिंदु को हिंदु को क्या कहा सिंदु कहा और सिंदु सरी सिंदु नदी को हिंडस कहा और यहाँ परपसेन वाले लोग को इंडिया कहा इसलिए इसका नाम हिंदुस्तान और इंडिया दोनों है हिंदुस्तान और इंडिया आपको नामकरण समझ में आ गया होगा देखो इरानियों ने क्या कहा था तो इरानियों ने हिंदू कहा था सिंदू नदी को हिंदू नदी हिंदू नदी कहा था और देश को हिंदू स्तान कहा जबकि इनानियों ने सिंदू को सिंदू कहा सिंदू को क्या कहा हिंदू इंडस कहा और यहाँ डेश का नाम क्या है, इंडिया कहा तो दोनों को concept को याद कर लेना है, आकृती, इस्थिति और विस्तार अभी पहले देख लेते हूं, उसके बाद हो इससब चीजों को मायगो मैप से देख लेते हैं, बहार साथूं, देखे भारत के आकृती कैसी, तो प्राइदीफ है ये चीज़े याद करते पश्ची में क्या है तो बताओगी और अब प्राइदीफ है चलते हैं या विस्व का अकेला ऐसा देश है जिसका नाम हिंद महासागर के नाम पर पड़ा हुआ है अच्छांस की देश्टिस भारत उत्तरी गोलार्त में देश जबकि अच्छांस की दिरस्टिस क्या है तो बताओ उत्तरी गोलार्त में ये चीज़े आपको ध्यान देना है अब बात करते हैं हागी देखिए भारत उत्तरी गोलार्त में आठ हंस से आठ हंस चार मिनट से 37 अंस 6 मिनट तक उत्तरी अच्छांस में देखे जबकि यह कहा जाए देशांतर में कहा गया तो 68 अंस 7 मिनट से 97 अंस 25 से 25 मिनट पूर्वी देशांतर के बीच इस्तित है अभी सब को मैप में देखेंगे देश का मानक समय रेखा कितना है 82 अंस 58 मिनट पूर्वी देशांतर में है जो मिरजापूर के नैनी लाहबाद के उत्तर प्रदेश से गुजरता है या ग्रेन बीच लेखा से कितना साथे 5 गंट अनी 5 गंट तीस मिनट आगए है ने इस्ते बात करते हैं पहर सकती हूं भारती मानक समय से गुजरने वाले राज का उप्तर प्रदेश मद्य प्रदेश 36 गर उड़ीसा जो आंदर प्रदेश देखी पहले देख है छेत्रपल के देश्टि विसु का सातवा सबसे बड़ा देश क्या है तो बताओगे भारत है सातवा बड़ा देश पुल्छेत्रपल कितना तो बताओगे टो पॉइंट फोर थ्री क्या है अब हम इसको ट्रिक के माध्यम से देखेंगे देखिए यहाँ से युपड़े अब यहाँ पर ट्रिक लिख लेते हैं देखिए रुक चीन अब अब देखिए थोड़े गलत हो गया अब आभारब अब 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 देखिए यहाँ पर कर्म से लिखा हुआ रूस से क्या हो जाएगा तो बताओ रूस का से कानडा चीन से चीन और आ से अमेरिका और बा से ब्राजील और आ से आश्ट्रेलिया और भारत साथोए नमबर पर रुक चीन अब अब अभारत इस ट्रिक को आपको जरूर नोट कर लेना है रुक चीन अब अब अभारत टोटल कितने राज्यों का करम भीसी में समाहित है रुक चीन अब भारत मे अब भारत का विस्तार उत्तर दच्छिण तिसा में है उत्तर से दच्छिण अब भारत का मैप बना लें से मैप नहीं चल लित्या इसे देखते हैं यदि कहा जाए भारत का उत्तर से दच्छिण में उत्तर से दच्छिण तो इसकी लंबाई कितनी है बताओगे बतिस सो चौदा किलो मेटर निकिल लंबा जाता है और यह तो चौड़ाई में कहा जाए कितना चौड़ाई में चौड़ाई कितनी है तो बताओगे 29 और 33 किलो मेटर है 29-33 किलो मेटर देखे चोड़ाई कितना है उत्तर से पश्चिम कहा जाए या पूरब से पश्चिम कहा जाए तो आपके बताओगे 29-39 किलोमीटर भी सब को मैप में देखे मैप आपको मैंने दिखा है सब मैप को दिखाओंगा बस बरेसान हो डबल बाराब के लिए जनों को इसी वीडियो में बार चलते हैं नेस्ट बात करते हैं किलोमीटर देखे के कुल तट्ये सीमा कितना हता होता होगे 75-116 किलोमीटर इसमें क्या है ये 600 आप घताएंगे तो जो आप बताएं जो दिवपी हैं जैसे आप लोल अच्छ दिवप है आप बताएं अनमाननी को बरतार बार दिवप है और इन सब को मिलाकर कितना है 75-116 किलोमीटर क्या है 30 सीमाएं है और ये दूइपो सही था ये चिया तक इस परकार भारत कितना 25,216 किलोमीटर लंभी सीमा कितना हो जाएगे तो पताओं कि आप इसका उत्तर बताएंगे 22,716 किलोमीटर क्या है 15,200 जाद के लेना 75,16 जाद के हैं तो 22,716 किलोमेटर आ जाएगा टोटल चलते हैं अब बात करते हैं हाँ पर भारत के उत्तर की ओर नेपाल भूटान तिबद चीन पस्चिम की ओर जो है पाकिस्तान अफगानिस्तान दच्छिन वे स्री लंका और पूर्व की ओर जो है बंगला देश दथा में मार है अब यहां के बाद अभी मायब पे चलते हैं भारत करण राजी के 36 प्रमुक पर सासन इकाई हो अब यहां पर थोड़ा सा गलत हो गया है इस पर पुराना वाला दिख गया है 28 राज तथा आठ केंद सासित परदेश तथा कुल जो है छासो बातर जिले हैं जिन में से 69 चोविस चासीले और पनातर चातिस सहरे और लगभग जो है कितना छा लाख यक्तालेश जार गाओं है टोटर अभी देखिए यहां पर सब कुछ मिलने वाला है देखिए सब कितने राजे यहां पर करण लिखा हुआ है वहां पर थोड़ा साठा इस राज अब अब इन सब चीज़ जो है उत्तर देशांत उत्तरी अच्छांत में कितना 37 अंस 6 मिनट क्या बताएंगे इसको उत्तर में और नीचे वाले खुई उत्तर कहते हैं क्यों उत्तर कहते हैं पूरा गलोब यह हम बनाते हैं यहां पर एक गलोब बना रहा हुँ तो अब देखिए इस कौन सा रेखा भूमद रेखा यह कौन सा रेखा तो अब बताओगे करक रेखा भारत देखरो बारत किस में है तो अब बताओगे उत्तरी गोलार्द में है अब वैसे किस देशांतर में है तो अब बताओगे देखिए यह हम चार पार्ट में बारते तो यह पूरब में पड़ेगा कि नह गोलार्द है दो ही पार्ट इसके आपको समझ में आ गया क्यों उत्तरी अच्छांस कहा जाता है पूर्वी देशांतर कहा जाता है तो अब बता है 37 हंस 6 मिनट से लेकर और मुख्य भूमी का बता रहा हूं आपको बताएंगे कितने तो अब बताओंगे 8 हंस 4 मिनट तक जो है फैला 8 हंस 4 मिनट कौन से तो बताओं उत्तरी ही कहेंगे क्योंकि आप अभिवायप में आपने देखा गुलोब में कहा पर ये उत्तर ही उत्तर में करकर रेखा कि एक भूमत रेखा कि उत्तर में है इसलिए उत्तरी अब बात करते हैं यहाँ पर देशांतर की तो देशांत आभी मैं इस जितने भी पडोसी देश पडोसी राव देश हैं इनको ट्रिक कमाध्यम से देखेंगे परिसान हो ना देखें अभी मैं देख लेते हैं अफुर्टान देखी कितना मात्र 106 किलोमेटर सीमा बनाता है अफुर्टान वह जमू कसमीर में पाकिस्तान कितना तो बंगलादेश 46, 96 km आपको देख रहा है, यहां नेपाल आपको देखेगा, नेपाल यहां लगबब 1700 क्याओं किलो मेटर है, अब यहां पर भी करक रेखा के बारें बात करें, करक रेखा कितने राजियों से गुजरता है, तो अब बताओ, आठ राजियों से गुजरता है, मि आप सागर है तो इस साइड के हाथ होता होगी बंगाल की खाड़ी आप देखिए यहां पर लंबाई आपने देखा तो उत्तर से दच्छिण की लंबाई कितनी है उत्तर से दच्छिण की लंबाई आप क्या बताओंगे यहां पर दिखर आपको 32-14 किलोमिटर जबकी रूप करके दिखाऊंगा देखिए यहां से जोड़े और इसको यहां से जोड़े और इसको यहां से जोड़े और इसको यहां से जोड़े देखिए इसको यहां से जोड़े यहां से जोड़े देखिए चेट्व स्कोंड यह जा रहा है कि नहीं जा रहा है चार तो भारत क आकिर्ति कैसी तो आप बताओगे चतु स्कूर ये है ये चीज़े आप भी प्रूव हो गई अब देखते हैं फिर से आप देख लिजी सब चीजों को अच्छा अंतेसांतर मैंने सब कुद देख लिए सब जितनी बात मैंने बताया था देखे सब अस्तलिय सीमा सब मैंने दे आप संचिप्त परिचे देख लेते हैं उसके बाद और जो जितने ट्रेक्स हैं उनको भी देख लेते हैं पत बने रहें आपको सभी आसानी से यादों की जन संक्या करना तो कितना 302 क्रियो मीटर परत वर्ग है जबकि जन संक्या कितना है तो ये 121 करोन है कुल लिंगा अ सचर्था कितना 50.46 है क्यों 65 आप झाथ चल जाएगा बोटल कितने जाज है तो अब बता है टोंटी एट और कितने केंशासिट पर देश है और राश्टी है और राश्टी भांसा यहां की जगाश्च क्या होना चाहिए यहां राजभासा होना चाहिए, राष्टी भासा कोई नहीं, तो राजभासा यहां पर होना चाहिए, राजभासा कौन सा तो बताओगे हिंदी है, राजभासा, अब अभी जितने यह हैं को ट्रिक से भी देखेंगे, और ऐसे भी पहले एक बार देखेंगे कि आपको पता र प्रदेश, उत्त्राखंड, सिक्किम, इमांचर प्रदेश, ये सब क्या है, अरवांचर प्रदेश, ये सब किस से बनाते है, चीन से सीमा, कितने चीन से बना रहे है, एक, दो, तीन, चार, पांच, टोटल चीन से कितने पांच, बंगलादेश से कितने बना रहे है, तो अब दो तीन और चार पाकिस्तान से कितने तो आपतो चार राज सेमा बनाते हैं आब नेपाल से कितने तो उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम, बंगल, सिक्किम emals और उत्तराखन टोटल इससे भी कितने पांच राजी बनाते हैं अब इन सब को मायब के माध्यम से दबारा देखें कि आपको चीजे आसानी से हाथ हो जाएं मैं हमार से देखते हैं अरुनाचल परदेश, नागालाइन, माडीपूर, मिजोरम तो इससे भी एक, दो, तीन और चार राज किसी भोटान से अब इन सब को हम ट्रिक के मात्यम से अब देखे भारत के खुल पड़ोसी देशों के रात में बच्पन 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 में किया तो बच्पन में बच्पन में बच्पन में बच्पन में बच्पन में किया तो बच्पन में बच्पन में बच्पन में पश्चिम मंगाल क्या तो 33, जबकि नेपाल कितना तो 1750, मेमार कितना तो 1643, और भुटान कितना बताओ 699, अफगानिक कितना 106 किलिमिटर, तो इसको आपके स्क्रीन सॉट जरूर लेने ना है, अब चलते हैं, इनको और भी मैप में देख लेते हैं, अच्छे से, पाकिस्त अब बताओगे, जम्मु कस्मीर है, अब उहीं पाकिस्तान से देखते हैं, सबसे पहले इदर नीचे से हम सुरू करते हैं, कौन सा पहला गुजरात हो गया, दूसरा राजस्तान हो गया, तीसरा पंजाब हो गया, चोथा क्या हो गया, आब बताओगे, जम्मु कस्मीर क्या अब लगदाक्स जदर जदर सीमा बनाता तो अब चलते हैं अब यहाँ पर बात करते हैं चाइना के साथ चाइना के साथ साथ कौन सीमा बनाता है तो चीन के साथ आप जम्मू कस्मीर भी बनाता है आप बताएंगे देखिए यहां पर कौन कौन सीमा बना रहा है देखिए उपर सबसे उपर क्या है अब बताओगे जम्मु कस्मीर है जम्मु कस्मीर के बाद आता है हिमाचल परदेश हिमाचल परदेश के बाद क्या आता है तो अब बताओगे तो यहाँ पर देखें यहीं उत्तरा खंड बीच उसके बाद क्या सिक्किम लगता है सिक्किम के बाद क्या रुवांचर प्रदेश यह सब किस्से लगते हैं तो आप बताओगे चाई महां से लगते हैं अब फिर उसके बाद हम देखते हैं तो आप बताओगे यह म्यामार से करते हैं अब उसके बात बात करते हैं किसी बेंगाल की तो बताओगे विहार पढता है िंदर कौन लगता है तो बताओ इदर का बंस्धची लगे यले उसके अपने देखा पाज बैखा फिर याथ बता दिर्पूरा है यह थर अथी बंगलादेय अलादेश से लगने वाले राजे हैं अब चलते हैं कौन सा बच्चा अब तो लगबग सब हो गए है अब देखी इधर बाद ये सब कोश्टल वाले हैं हम देख लेते हैं ये समुद्री सीमा के दूआले राजे हैं टोटल कितने हैं आप पता उन्हों है पहले कौन सा तो देश के बाद क्या का विशा है उरिशा के बाद क्या आता है तो बताओगे पर शिमंग्वाल तो टोटल कितने पांच चार । नम राजे से हैं जो किक से सीमा बनाती है तो Condo में बनाते हैं वह य। द्यूप की बात कर लेते हैं, अपर देख्याइ तो आपका एक द्यूप की ध़र द्यूप और नागर दादर नगर इदाधर दीब यावेरि इधर दीख रहाई आपको औ। ऊसके बाद यहाँ लच्छ द्यूप दीख रहाई 56 द्यूपों का समूव है अब उसके बाद आप देख रहे हैं इधर क्या है तो बताओ अंडबान निकोबार दूप समूव है ये क्या है तो जलिये सीमा ये सब क्या है जल्म जलिये दूप है अब दूप क्या जल्मे ही होते हैं अब चलते हैं बात करते हैं स्रिलंका से कौन सा अब स्रिलंका से भारत की कौन सा तो बताओ जलिये सीमा लगती है अस्थल सीमा नहीं लगती है अब चलते हैं तेयोरी पॉला पार्ट देख लेते हैं चलिक के साथ-साथ पिर जो है हम इसके राज जितने पडोसी देश हैं उनकी राध्धानियों के देख लेते हैं बस बने रहें देखें चीन की राध्धानिया बताऊ क्या होती है बीजिंग भूटान की क्या है तो अचिंपू और नेपाल क्या है तो काठ़पांडू और स्र जेवर्धने पुरम कोट्टे है वियात कर लेना आपको कोलंबो को जगा कोलंबो क्या है तो कामरसेल रादानी है नियामार की क्या तो नैपीडा है माल्दियू के क्या है तो माले है और बंगला देश की क्या है ढाका है पाकिस्तान की क्या है तो इसलामाबाद है इंडोनेसि तीन क्या है तो बताव जल सीमा टोटल कितने दस बड़ो सी रेस हैं और दस में से तीन क्या है तो जल सीमा वाले हैं इनको आप माइप के तुरू अब आप देख सकते हैं देखें सब देख रहें आपको एक बार आप इस पोस्ट खिर से रिवाइज करिए इस क्रीन सौर में महानिमारय का सो एक कितना आप बताो कि 8589 कितना कि मीतर है मीतर मैं मियाद कर लेना है अब को नंदा देवी का है महानिमालय का सmaru 58 प्रबस सेनड़ी है सबतर चालिस केदरी नात क्या महानिवाले का है और ये अट सट एकसर इसमें सबको नहीं आतकर आप इसमें इधर देखिए केदानात आपने आधी के लिया उसके बाद आपको अनाय मुडी के अन्ना वलाई या नाय वली की अलाई चोटी पर है और वहीं का है डोडा बेटा की सबसे उची चोटी आप नीलगरी की है ये 26 सो सैतिस है और धूबगड़ की काउंसी सत्पुड़ा की है धूबगड़ी सबसी चोटी की सत्थोला की 13 सपचात था माउंट आभू की अरावली ये अरावली की है देखिए अरावली आपको जरू सीमा वाले देखिए दच्छंटम बूंद अभी सभी बात हो चुकिए दच्छंटम बिंद को से इंद्रा पॉइंट ग्रेट नोगवार दूप में है तो तर्तम बिंद इंद्राकौल जम्मू कस्मीर में है पच्च्चिमी बिंद को हो गवर्म आता है जिबकि पूर्भी म देख लें अब बात करते हैं सीर्स पांच छेत्रफल वाले राज की बात कर लेते हैं को उनको सबसे अधिक सी राज का छेत्फल कितना तो बताओगे राजस्थान का तो आप कितना है 3,42,249 जो है वर किलो मीटर है जबकि मध्य परदे दूसरे नंबर पे आता है 3,88,245 है महराश्टा की तेसरे नंबर पे है 3,7,713 उत्तरफल के अस्तार उत्तरफल का कौन साथ चोथा है जनसंक्या के अंसार जो है उत्तरफल का परतमास्तान है और पांच उम्मू कस्मीर ह यह चीज़ आतर करे रहना है और सीर्च चेत्रफल वाले पांच चेत्रफल वाले जिले कौन-कौन से है सबसे बड़ा जेख दिखे के कच्छ का जिला है गुजरात में है कितना 45,62 ले दूसरे नंबर जम्मू कस्मीर में आता है और तीसरा क्या है तो बताओ गिल जैसल मेर राजस्थान का और चोधा भीका नेर का है और पांच बार मेर का है चलते ही नहींत देखते हैं सिर्च तटरफल वाले राज के देख लेते हैं सबसे दिख दीक तर्ठ रेखा किसकी है तो अंड हमान निको बार्दुप कि कितना 62-2 वासठ है जिबकि गुजरात की कितना है तो orang बात्यों की सकते हैं ऑग इसी की थिसीए खेंगों की मिम्यूराइट की प्रमुकरकों है भंष्व और आगर राष्ट्य सेली नकी sustainability कि गोई थी एक में आगर मौहण us ब़रफ दोनों के भी उपकिस्तान दोनों बजके उससुंट डोरों रेखा है अब यह कहते हैं बबातपूर अब यह भारत और पाकिस्तान दोनों के पीज़ है और यही है चलते हैं बात करते हैं आगे पर्मुकर सब्चाइब या जल डबरूमध किभाल कते हैं इंदरा पॉइंडोंनेसिया को ग्रेट चाइनल से क्या करता है जिबकि लगो अंडुमानको कार्नीकोबार से 10 लगवानको कार्नीकोबार से कि तर कवन आलग करता है बता हो 10 डिग्री चाइनल जबकि मिनी काय को लच्छी दियू किसे नौ, माल दियू को मिनी काय से किसे आठ, भारतों से लंका को बताओ, मनार की खाड़ी या पाक की खाड़ी जलसंग धी से आलग होता है, अब बात कते, बंगला देश से सीमा साजा करने वाले, बंगला देश की सीमा समंदित राज, भ बताओगे 22,17 जो है वर किलोमीटर की छेतरफल सीमा बनाते हैं अब बात करते हैं देखिए करकरेखा से कितने राजी जुड़े हैं इन सब की बात कर लेते हैं बस बने रहें करकरेखा भारत के मद्य से गुजरती है या आठ राजियों से होकर गुजरती है इस परकार गुज गम चा जार इसको नोट जरूर कर लेना है मी से मिजोरम तास से तिरपुरा पास से पस्चिममंगाल राज से राजस्तान गास से गुजरत अब मास से आप पताएंगे मद्य परदेश चा से चातिस गड़ और चार जार खंड एक बार दुबार कराओं मिजोरम तिरपुला पस्चिममंगाल राजस्तान गुजरत मद्य परदेश चातिस गड़ और चार खंड इन सब चीजों को आपको आसानी स्यात कर लेना है अब चलते हैं प्रादेशी सीमा के बार बात कर लेते हैं प्रादेशी के जलिये या समुद्री सीमा के बात कर दें इंडिया रिजिनल देखिए भू सागरे सीमा इसे टेरिटोरियल जोन कहा जाता है या अधार रेखा से बारा समुद्री मील का उपयोग भारत का पूर अधिकार होता है बारत तक क्या है यह भारत को बनाए तो बारत यहां पर बारत समुद्री मील तक का पूरा अधिकार किसका है तो बताओ यहाँ है भारत की सुल्क वसूली और वित्ती अधिकार प्राप था। तो 24 तक का अब वहीं कहा जाए अब इसी कहा कि यह बारा और 24 से जोलने पाद यहां यह कहा जाए 200 किलोमीटर तक 200 समित्री मूल तक क्या है क्या हम कर सकते हैं बाइज्यानिक अंदान कर सकते हैं और उसके बाद 200 के बाद जो है कहते हैं इसे बोलते हैं क्या बोलते हैं साल लग निचे रहा कांटिक जोर जोन को बोलते है 24 को जब कि अनन अर्थिक छेतर ने इसकिलोजिव एकॉनोमिक जोन ये आधार रेका 200 समुदरी मूल तक इसमें क्या भारति बाइग्यानिक अंदार और प्राक्रतिक संसाधन का दोहन की है और देखें यहां एक समुदरी मील बराबर कितना होता तो वन पॉइंट एट क्लियोमेटर होता है इसको जरूर याद कर लेना तब ही आप समझ पाओगे और यह कई बार पहुंचा भी गया है भारत के विदेशी छेतरों का समाबेस अब बात करते हैं पंदरा अगस तो दवन दिव और गोवा और फ्रांसीसी के उन तो चंदरनगर पांड़चेरी कराइकल और माहे यनम इन सब को मिला के क्या बनाया गया तो पांड़चेरी के नाम से बनाया गया था राज किन साथी पर्देश देखिए 1987 में 56 समिजान संसुदवन के दौरा गोवा भारत का कि इसके तर्थे देख लेते हैं देखिए भारत का वार राज जो तीन तरफ से बंगलादेश से गिरा है बताओ तीन तरफ से गिरा तो तिरपूरा हो जाएगा अब बात करते हैं देखिए तिरपूरा और बंगलादेश की सीमा कहलाती है तो सून देखा के नाम से जाना स्राजी की सीमा सबसे लंबी है तो पाकिस्तान से सबसे वर्दिक सीमा कौन चम्मू कस्पीर बनाता था 1225 किलोमीटर बनाता था लेकिन अब यह नहीं है यह चीज़े याद कर लेना है क्योंकि अब लद्दाग भी बन गया ना इसमें से अब बात के भारत के उप अब बात करते हैं भारत के राज्यों को संख्या जो पड़ोसी देशों सीमा और 17 राज्यकों जो पड़ोसी देशांस मिलते हैं यह आपको याद करना है बारत अच्छांसिये देशांतिर विस्तार गरमसा 29 अंस दो मिनट से 29 अंस अठारा मिनट तक है यह चीज़ा याद कर लेना है बहुत ध्यान पूर्वा कि इसको इसको इसक्रिंट वाट जरूर ले ले लें इसको देखें अच्छांसर यह कितना है तो बताओगे 29 अंस दो यह देशांतिर विस्तार कितना है 29 अंस 18 मिनट तक है अब रजन हो सतन कह सकते हैं चलते हैं पाठचरी कैन शासित प्रदेश में समय तो माहे कराइकल और पॉंड चरी कहां पर है तो बताओगे माहे के रल के पास है और पांडचरी कहां तमलाट यो एनम कहां तो एनम बताओ आंदर प्रदेश कि सीमा में पड़ता है अबात मरकद्यूपिया इसे बोलते हैं एमराल्ड आयरलेंड नाम से जाना जाता है किसे अंडमान और निकोबार्द्यूपिया कहते हैं एमराल्ड आयरलेंड के नाम से जाना जाता है बारती संग में सामिल राजो केंसासिश छेत्रों की संख्या कितनी तो यहां फिर देखिया अठाइस वहां लिखा था अठाइस राजय और आठाइस केंसासिश प्रदेश हैं भात पेक पूर पूर्पोतар राज जिनकी सीमय बंगला देश से नहीं लगती नाका लैन माली पूर और राण्चल प्रदेश और नहीं लगती है मैच मोहन रेका भारत चीन भारत के किस राज इसके बीचए और राण्चल प्रदेश की बीच है इंद्रा पॉइंट 283 किलिमेटर ये जरूर इसको इंस्कुर्ड लेना है अपको पूरे भारत का चांसी अभीतार अणवान निकोबार दुर समूसे चार मिट से लेकर 37 अन्स 6 मिट उत्तरी देशांतर तर तक है अब बात करते हैं भारत के पांच तट्रेखा वाले राजी कौन से हैं तो गुजरात मद्य परदेश सीर्स पांच सबस्यादी किसकी तो बताओ गुजरात यहाँ पर मद्य परदेश नहीं होगा यह चीज़ आद करना है गुजरात तमिल यहाँ पर महराष्ट महराष्ट तो उसके बाद के रहल आपको आध करना है अब बात करते हैं नेपाल भूटान और चीन की सिमाओं से मिलने वाला भारती राज़ को ना तो शिक्किम जो है नेपाल से देखे सीमा साजा करता है बोटान से चीन तीनों सीवा साजा करता तो बताओ सिक्किन तो प्यार साथ हो आज के लिए तना ही फिर मिलते है एक नए ससन में जाए हिन जाए भारत